आप इस वीडियो के अंदर डिस्कुस करने वाले हैं इंडिया स्कॉलर्शिप जो भी तमाम बच्चे नौमी और से बार्मी कक्षा में बढ़ रहे हैं और स्पेशली गर्स्टूडेंट्स के लिए ये स्कॉलर्शिप है और कितने वैसे मिलेंगे ये मिलेंगे आपको 20,000 रुपे आपको मिलेंगे 20,000 रुपीज क्या है इसकी कंडिशन किसको मिलेगा ये स्कॉलर्शिप कौन है एलिजिबल कौन से स्कॉल में बच्चा पढ़ना चाहिए और कौन सी कैटेगरी का होना चाहिए ये तमाम बाते आपको इस वीडियो से मिलने वाली है तो वीडियो को फटाफट देखें और अन तक जिवू देखें चैनल पे नए है तो चैनल को सब्क्राइब करना मत भूलें लाइक करना न भूलें और कमेंट करना न भूलें और यही चाहते हैं कि वीडियो को जाता से ज्यादा आप अपने study group में share करें जिससे की इसका जो lab है उन तमाम बच्चों को मिले जो की हमारे 9th to 12th class में बढ़ रहे हैं और financial assistant की उनको जरूत है क्योंकि आज की date में पढ़ाई जो है महिंगी हो चुकी है ट्विशन का भी खर्चा होता है तो यह scholarship आपको इन खर्चों से चुटका राव दिलाएगा और हमारे लिए एक अच्छी कबर है और यह अच्छी कबर को आपके तक पुचाने की पूरी कुशिश हम आपके साथ कर रहे हैं वीडियो का मकसद ही यही है कि आप लोगों को जादर से जादर जानकरी दी जाए और यह है इंडिया स्कॉलरशिप कक्षा नौमी से बार्मी तक पढ़ने वाली बेटियों को मिलेंगे बीस हजार रुपे का आविदन और यह आविदन जैसे की मैंने बताया और इस एप्लिकेशन का क्या फॉर्म है यह आज ही पब्लिश हुआ है एप्लिकेशन फॉर्म एम्रॉन हेल्थ केर इंडिया प्राइवेट लिमिटेट की तरब से यह स्कॉलरशिप है मैं दोबार रिपीट कर रहा हूँ आप देखी पारें स्क्रीन के उपर एम्रॉन हेल्थ केर इंडिया प्राइवेट लिमिटेट की तरब से स्कॉलरशिप स्टार्ट की गई है इसकी लाज्ट डेट अप्लाई की 31 मही है और जो की स्कॉलरशिप रहने वाली है कितनी अमाउंट का स्टार्टिंग में बता दिया था 20,000 रुपे करने वाले हैं अब यह एड़टाइसमेंट उन तमी स्टूडेंट के लिए हैं जो की नौमी से बार्मी कक्षा में किसी भी स्कॉल में पढ़ रहे हैं चाहे वो सरकारी स्कूल हो चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो चाहे वो बोर्डिंग स्कूल हो नौमी से बार्मी कक्षा के जो बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं उनकी पिछले क्लास के अंदर 75% स्कोर होना जुरूरी है और दूसरी इंपॉर्टेंट है उनकी जो फैमिली इंकम है वो आट लाग से कम होनी चाहिए तो दो कंडीशन बताई ही मैंने एक 75% आपके नंबर होने चाहिए और दूसरी कंडीशन बताई है कि आपकी आट लाग से कम इंकम होनी चाहिए दो बातें पर ये स्कॉलर्शिप टिका हुआ है स्कॉलर्शिप को अप्लाई करने के लिए आपको डॉकुमेंट्स की रिकॉर्मेंट है मार्क शीट करेंट स्कूल एडिमिशन सेटिविकेट जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हैं इंकम सेटिविकेट अधार कार्ड और आइडेंटि कार्ड तो आपको पांच डॉकुमेंट्स की जरूत है मार्क शीट की करेंट स्कूल एडिमिशन सेटिविकेट की दो income certificate की तीन अधार कार्ड की चार और identity कार्ड की पाँचमी चीजे चाहिए होगी और आप form को इसी site से भने जैसे कि मैंने यह open किया हुआ है यही site है और उसके बाद आपने upload करने documents and letter you click on final submit and take secure print out of the application form और यह apply करने की जो last date है वो हमारे पास 31 मई दोजार 24 है official नीचे आप देख रहे हैं यहीं से आप apply कर सकते हैं apply here जब आप apply करेंगे तो आपके पास यह आपको यह वाला site आपको मिल जाएगी जैसे कि आप देख पा रहे हैं और यह यहां से आप अपने form को apply here से apply कर सकते हैं तो यह मैंने पूरी आपको जानकरी दी है eligibility बताई है और सबी बाते आपके सब शेयर की गई है और आपने यह सारी record details जो मैंने शेयर की वो सारी बाते यहां पर है और इसके बाद अगर भी कोई queries आती है तो आप हमें संपक कर सकते हैं तो apply now जब हम click करेंगे तो यहां से आपका login हो जाएगा Google या phone number से Google ID से या mobile number से या email से तो you do not have any account registered करना है यहां से आपकी ये application form जमा हो जाएगी तो यह थी एक बहुत ही important आपके लिए खबर और hope आप इसका लाब उठाएंगे वो तमाम बच्चे जो इस conditions में follow करते हैं अब form भनने में तो कुछ नहीं आता कोई fees नहीं है और site पे है और यह कोई ऐसा भी नहीं कि कोई ऐसा fraud हो तो यह आपके सामने हैं इनी शब्दों के साथ इस वीडियो को यहीं पर ही close करते हैं day students और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बतानी है हम information time to time आपको देते रहेंगे और भी हर्याना में पढ़ने वाले बच्चे specially जो labor class है उनके लिए भी scholarship की बात हमारे पास आई है वो भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगा और इस दरीगे से हम आपको चैनल के माध्यम से कुछ न कुछ नया देते रहेंगे दन्यवाद दिन आपका शुप हो का बात है